नमस्कार साथियों, आज की वीडियो का टॉपिक है GST on GTA. GTA यानी कि goods transport agency या एजेंट। जीटीए पे किस तरीके से आपको gst है वो जीटीए चार्ज करेगा, किस तरीके से RCM के अंडर में रेसिपिएंट को gst का पेमेंट करना है, इन सब के बारे में डिटेल करेंगे आज के वीडियो में। चार्ज ऑफ gst यानी कि जो gst का चार्ज है साथियों, ये दो तरीके से होता है। पहला है एफसीएम, दूसरा है RCM. एफसीएम में चार्ज जीटीए किस तरीके से करेगा, किसी भी फाइनेंशियल ईयर की बिगिनिंग में जीटीए को ऑप्ट करना पड़ेगा कि वो gst अंडर RCM पे होगा या एफसीएम में खुद पे करेगा। यहाँ पे साथियों लिखा हुआ है if opted, यानी कि जिस तरीके से अभी हम रिटर्न फाइल करते हैं gst का, दो तरीके से करते हैं, या तो क्यूआरएमपी में या फिर मंथली मोड पे। तो एक टाइम फ्रेम दिया हुआ रहता है, अपन को टाइम का स्लॉट दिया होता है कि इस डेट से लेके इस डेट तक आप अपना रिटर्न फाइलिंग किस तरीके से करना चाहते हैं उसको ऑप्ट कर सकते हैं। इसी तरीके से हर फाइनेंशियल ईयर के बिगिनिंग में जीटीए को ये ऑप्शन दिया जाता है कि उसको एफसीएम में gst चार्ज करना है या RCM के अंडर में रेसिपिएंट है वो gst चुकाएगा। यदि जीटीए एफसीएम ऑप्ट नहीं करता है फाइनेंशियल ईयर के बिगिनिंग में तो बाय डिफ़ॉल्ट ये RCM रहता है, और यदि उसको एफसीएम में जीटीए को gst चार्ज करना है तो उसको एफसीएम ऑप्ट करना पड़ेगा दिए हुए टाइम स्लॉट के अंदर। तो पहली बात हो गई साथियों कि goods transport agency किस तरीके से gst चार्ज करेगा। एक दुविधा बहुत सारे लोगों की अभी भी ये भी है कि सिंगल लोड और मल्टी लोड का जो अमाउंट है उस पर क्या gst का लाइबिलिटी है, किस तरीके से gst पेमेंट करना है। तो पहले क्या होता था साथियों, यदि सिंगल लोड है तो लिमिट थी 1500 की, और यदि मल्टी लोड है तो लिमिट थी अमाउंट की 750, जो कि एग्जेम्प्ट थी, जहाँ पे आपको gst कोई पे नहीं करना होता था RCM के अंडर में। अभी इसको रिमूव कर दिया गया है, ये प्रोविज़न अभी एग्जिस्ट नहीं करते। सिंगल लोड और मल्टी लोड I think आप लोगों को पता होगा। सिंगल लोड का मतलब ये है कि किसी भी गाड़ी में यदि सिर्फ आप ही का गुड्स आ रहा है तो उसको सिंगल लोड कहा जाता है, और उसका यदि आप फ्रेट या भाड़ा पंद्रह सौ रुपये तक देते हैं तो उस पर gst पहले चार्ज नहीं करना होता था।
मल्टी लोड का मतलब ये हो गया कि किसी एक गाड़ी में आपका भी माल है और साथ ही साथ कुछ और लोगों का, कुछ और व्यापारियों का भी माल उसमें यदि ट्रांसपोर्ट किया जा रहा है तो उसको कहा जाता है मल्टी लोड, यानी कि एक गाड़ी में एक से ज़्यादा व्यक्तियों का, फर्म्स का या कंपनीज का गुड्स है उसका ट्रांसपोर्टेशन किया जा रहा है, तो मल्टी लोड हो गया। और उसकी कैपिंग थी सात सौ पचास रुपये, यानी कि यदि सात सौ पचास रुपये तक का आप भाड़ा पे कर रहे हैं तो आपको gst पे नहीं करना होता था। ये प्रोविज़न अभी रिमूव कर दिया गया है, यानी कि अब आप यहाँ पे देखिए every transaction is covered chargeable now irrespective of amount, यानी कि फ्रेट का अमाउंट चाहे सौ रुपये है, चाहे दो सौ रुपये है, चाहे एक हज़ार रुपये है, सिंगल लोड है, मल्टी लोड है, इसका कोई भी असर अब नहीं है gst की लाइबिलिटी पे और वो चार्जेबल रहेगा। यानी कि आपने किसी ट्रांसपोर्ट एजेंट जीटीए को दो सौ रुपये का भाड़ा दिया है, चाहे वो सिंगल लोड है चाहे मल्टी लोड है, तो उस पर भी अब gst है उसकी लाइबिलिटी आपकी आती है। यदि आरसीएम में है तो रेसिपेंट पे और एफसीएम है तो जीटीए पे खुद पे, यानी कि gst उस पर लगेगा। तो आज के वीडियो में साथियों हमने जीटीए पे gst का लाइबिलिटी है इसको डिस्कस किया है। उम्मीद करता हूँ सब्जेक्ट आपके समझ में आएगा, टॉपिक जो भी हमने डिस्कस किया है। टॉपिक को लेके जो भी आपकी क्वेरीज है वो आप कमेंट्स करके ज़रूर पूछें। कमेंट्स आप करते रहा करें साथियों, जिससे पता लगता है कि क्या आपकी समझ में आ रहा है, क्या और आप पूछना चाहते हैं। चैनल अभी सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सबसे पहले चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाले सभी वीडियोज़ हैं उनको आप टाइमली देख सकें। Thank you so much.